पिछले चार सालों में आंक्रे बहुत ख़ाब हुए हैं और इस बजट से बीजेपी जो दावा कर रही है कि सारी चीजे ठीक कर ली गई है ऐसा है नहीं इसके मिसरा जी है वेपारियों के सलाकार हैं उनसे जानते हैं कि सर वेपार जगत किस तरह से ले रहा है इस पूरे बज पिछले चार सालों की तो आप देखे शुरू में इन्होंने फोकस किया इंडस्टियलाइशन पर में इन इंडिया यह सारी चीजे दी ती अब की बार देखने से यह लगता है इनको यह लगा कि अब की बार हमें शिफ्ट करना चाहिए पूरे डैनामिक्स को तो इन्होंने रूलर डेवलमेंट और एग्री रिलेटेड जो बिजनेस हैं उस चीज को इन्होंने फोकस किया है तो जो इंडस्टलिस्ट है इसमाल स्केल के जो इंडस्टलिस्ट है या फिर इवें सेलरीट परसन जो है उनके लिए यहां पर कोई बहुत उत्साफ वर्धव नतीजे गौवर्मेंट नहीं दिये हैं चोटे वेपारियों को पुरसाहित करने के लिए जो इसकी मैं लोन की उसको असान क्या सरल किया उन्होंने ने देखे बहुत चीज मैं आपको बताना चाहता हूं होता क्या है कि प्लानिंग इडिस डिफेंट तिंग पेपर पे आपने सारी चीजे की मैं इसके पाले का भी उतना नहीं दिख रहा है जितना बीजेपी ने खुद एक्सपेक्ट किया था कैनी वे मेजें कि इतने बड़े बड़े वहां पे अर्थशास्टी बैठे हुए हैं गौर्मेंट के साथ ऐसी इनके पास ऐसी कौन सी मजबूरी आ गई कि 90% बजट को आप सोकस केवल और केव इंटर्विव से देखूं कि अगर भारत के रूलर एरिया की दशा बदल गई तो देश की भी दसा बदल सकती है लेकिन लगता नहीं कि 2014 में सरकार बनी थी अगर ग्रामीन इलाकों पर बीजेपी को इतना ही की चिंदा थी या फोकस था तो 2014 2015 2016 उनके पास थे ताकि ना सिर् नेरबेसिस का अप्रोच होता है उस पे होता ही है कि उन्हों ने उस ठोकस इस चीज पे किया जो भूर्टंट लगा मेग इन इंडिया हो गया मतलब इंडस्ट्री इसको ब्रो करने के लिए किया आप पीछे के बजर्ट में आप जाके देखेंगे तो रूलर पे उतना फोक कि लिए उसके साथ बजट में आप एक चीज़ देखिए टीवी के मरीजों के लिए फाइफ अंडेड रुपीस का प्राउधान किया गया है जी टीवी के मरीजों के लिए एक जो में दवा होती है वो रिफंसीन होती है सर पांचा रुपय में महीने वर की तो आप दवा भी नहीं करीद पाओगे जी और इस पेशल डाइट की ज़रूरत होती है अब इस तरीके के प्लान को अगर किया जाए अगर इस चीज को एनलाइज किया जाए तो फाइफ उन्डेड रुपीस आप टीवी के मरीजों को देखे क्या बोलना चाते हो जी कि कोई बहुत बड़ा है तो आको आपने तीर मार लिया करो और वा दो 12 पार्क बना रहे है उसमें किसी किसान को डिरेक्ट टो फैदा नहीं होगा कोई किसान तो मेड़ा मेगा फूर पार्क बनायेंगा नहीं Cecilis चीछ को यह तो अगर देखा जय तो फतंजली अहिरवेदा सबसे ज्यादाइब क आटा हैं ये लोग पैसे लगाएंगे लेकिन उसका एक बहुत पॉस्टिफ पहलू भी है जिसको कि मैं बोलूंगा वो है कि ये रूलर एरिया में बनते हैं तो वहां पे इंडिरेक्ट वे में जॉब क्रियेशन होगी अगर उसके साथ एग्री से रिलेटेड जितने और सेके करना है और उसके साथ किसानों को भी वहां पर बहुत सारे फाइदे होंगे तो ये एक अच्छी पहल है लेकिन सवाल ये है कि अगर रूलर एरिया को आप डिवलप आपका प्लान ये है कि जी मैं एक साल में कर लूँगा तो वह पॉस्बिल नहीं है ये कॉन्टिनूस बिल समर्थन मिला 23 मार्च को अन्ना ने घोषना की थी कि किसानों के समर्थन के लिए वो दिली में फिर बैठेंगे तो क्या सरकार को पता है कि इस तबके को खुश करना जरू है कि ये तबका सबसे अधा नाराज था इस समय मैं आपको फिर याद दिलाना चाहता हूँ कि ये तबका नराज था नहीं है नराज है इस वक्त जो है कोई ऐसी मिजर प्रॉमिसिंग जो है किसानों के लिए नहीं की गई है सरकार ने वादे तो किये थे चार साल पहले कि उनको 50% समर्थन नेंगे यानि उनकी क्रॉप्स क भरतियंदा पार्टी करती आ रही है इन तरम्स पहले मूल समर्थन की बात की थी 50% आज जो है सरकार में आते ही सबते पहले वो मना कर दिया गया कि नहीं सब स्टेट सरकारे जो है वो रिस्वांसिबल होंगी लोन को माफ करने के लिए खैर बारहाल टैक्सेशन्स पर हमसे इस वक्त वसूल की जा रही है तो यह सब जो है गौर्णिन के खजानों में जमा हो रहा हर जंगार से प्रॉफिट ही आ रहा है वैसे ही आपके रेलवे के अगर यह बात करते हैं तो रेलवे में दो रुपय के टिकेट बीस रुपय के अल्री कर चुके हैं बहुत अगर उसमें यह बरोतरी अगर यह दिखा कि अचीव्मेन दिखा रहे है तो अल्रड है यह प्रॉफिट है वह अल्री इन्हों ने कवर अप कर लिया है दो रुपै से बीस रुपय के टिकेट करने पर ही प्लस में च्वेश जो है वो 30 की निकर ही वह बडा दिए गए अगर आप ये distance cover करते हैं तो लंबा distance को वो cover करते हैं तो ऐसे ही हर चीज़ पर gas cylinder की अगर हम बात करते हैं तो 414 रुपए कर जो cylinder था आज वो 800 रुपए से जादा उचा हो मतलब उपर उनके prices हो चुके हैं वैसे हमें दाल जो है 70 रुपए की जो दाले थी आज 1500 रुपए की हो चु का पहले fastest growing economy थी जो चाइना से ऊपर थी आज उसका बहुत बड़ा जो एक्जाम्पल ये कि हम चाइना से नीचे हैं इन टर्मस ऑप इसके पूर्टी के लिए एक बहुत बड़ी घोशना आज भारत सरकार के द्वारा की गई है नरेंद्र मोधी सरकार ने तै किया है कि इस बजेट के बाद जब कभी भी समर्थन मुल्य की गोशना होगी ओ लागत मुल्य से डेर गुना समर्थन मुल्य गोशित किया जाएगा मैं मानता हूँ कि आजादी के बाद पहली बार किसी सरकार ने ये हिम्मत दिखाई है कि किसान की लागत से डेर गुना समर्थन मुल्य उनको देना इसके साथ साथ सभी फसलों के लिए समर्थन मुल्य की गोशना करने का भी एक फैसला भारतिय जन्ता पार्टी की मोधी सरकार ने किया है और पेशन गीर्ण के तहट आलू टमाटर और प्याज कई बार किसानों को रोने का सबब बनते थे उसके लिए भी पांसो करोड हुपया और इसमें जब राज्यों के एड होंगे तो ये रकम बहुत ज्यादे हो जाएगी देश की इसके लिए अब्हेंटिक किया गया है ग्रामिन हाट कुशी बजार के लिए भी 2000 करोड उपय का एक विशेश प्लानिंग किया गया है फुड प्रोसेसिंग के लिए 1400 करोड उपया दिया गया है राश्टिय बांस मिसन के लिए लगबग लगबग 1300 करोड उपय का प्लानिंग किया गया है जिससे न केवल बांस का आयात कम होगा छोटी जोत वाले किसानों के लिए एक कम मजदूरी वाली कम लागत वाली खेती के लिए बांस का विकल्प खुला होता है कुशिक शेत्र में संस्थागत कर्ज के लिए जो राशी थी उसको बढ़ा कर अब 11 लाग करोड तक ले जाने का काम ये भारतिय जनता पार्टी की सरकार ने किया है मैं पार्टी की और से उसकी बहुत रदय से स्वागत करता हूँ कुशी उत्पाद के साथ कुशी उत्पाद की प्रोसेसिंग के साथ जुड़ी हुई कंपनियों में टैक्स के राहत की भी घोशना की गई मचली पालन के लिए 10,000 करोड का दो योजना बनाने की बात की है जो किसानों की आज दो गुना करने के योजना का एक हिस्सा रहेगी और पसु पालन के लिए भी और मचली पालन के करने वाले किसानों के लिए क्रेडिट कार्ड की घोषना करकर उनको अच्छे तरीके से रून मिले इसकी व्यास्ता करी हैं इसके साथ साथ सहरों में लेने वाले हमारे देश के नागरीकों को एक गंटा भी अगर बिजली चली जाती है तो बहुत बड़ी परेसानी होती है और दूर दराज ग्रामिंट शेत्रों में बहुत सारे गाउं ऐसे थे जहाँ पर बिजली नहीं पहुँची थी मही तक गाउं में बिजली पहुँचाने का काम समाप्त हो जाएगा अब सरकार सवबाग्य योद्ना के तहट हर घर में बिजली पहुचाने का लक्स रखा है और 2022 तक हर घर में बिजली पहुचाने का काम समाप्त कर दिया जाएगा और इसके लिए इस बजेट के अंदर बहुत बड़ी रासी का आवंटन किया है आईश्यमान भारत एक नए विचार प्रधान मंत्री जी ने इस बजेट के माध्यम से देश के सामने रखा है हर व्यक्ति स्वास्तवान हो स्वास्त अच्छा रहे नए भारत की कलपना है उसमें से एक कलपना है इसको साकार करने के लिए भारत्य जनता पार्टी की नरेंद्र मोधी सरकार ने हर गरीब परिवार के लिए लगबद दस करोड परिवारों के लिए परिवार के पांच लाख रुपय की विमे की व्यवस्था करी है मैं मानता हूँ करिब करिब देश के 40 करोड से ज्यादा लोग इस योधना के तहट अपने आपको लाख को पाने के लिए समर्थ कर पाएंगे और इस योधना का इतना अच्छा पतिभाव जनता में आता है कि आज काफी कारे करताओ के पास से मैं फिडबेक लेता था तो आईश्यमान भारत जैसे सब्दकी जगे जनता में योधना अभी से नमो केर के नाम से जानी जाती है बहुत अच्छा पतिभाव इस योधना को आज मिला है मैं मानता हूँ कि हमारी सरकार की बहुत बड़ी उपलब्दी है 24 नए मेडिकल कॉलेज खुलने के लिए भी इस बज़ेट के अंदर प्रावदान किया है और लक्स रखा गया है कि हर तिन लोग सबा में एक मेडिकल कॉलेज 2022 तक खुला जाएगा 2022 तक हर आदिवासी जिले में एक लविय मोडेल रेसिडन्सी स्कुल बनाई जाएगी वरोधरा के अंदर रेलवे इन्यूर्सिटी का गठन किया जाएगा जिससे दुरुद गती से चरने वाली ट्रेन मेट्रो और रेलवे के सुधार पर आरेंडी का काम भी होगा और इसको 14.34 लाग करोड रुपया ग्रामिन इंफ्रास्ट्रक्चर के लिए आबंटिट किया गया है पांच लाग गाओं में ब्रॉडबेंड को पहुचाने का लक्स रखा है जिसमें बड़ा हिस्सा इसी विट्टिय वर्स के अंदर समात कर दिया जाएगा देश भर के अंदर 6 करो स्वच्चाले और बनाने का फैसला भारतिय जनता पार्टी की सरकार ने किया है मैं मानता हूं कि नरेंद्र मोदी सरकार ने जो स्वच्चता के लिए का भ्यान उठाया है इसकी दिशा में उसको सफल करने के लिए बहुत बड़ा कदम है देश के 115 जिले चिमहित कर लिए ग 115 जिलो को पहुचाने के लिए भी एक बहुत बड़ी रासी का आयोजन प्लानिंग इसके अंदर किया गया है इसके साथ साथ सरकों को जोडने का भी लक्स रखा गया है रिल्वे के लिए लगबग एक लाक 48,000 करोड उप्या गत वर्स से 20,000 करोड के करीब रासी जादे पट्रियों के नविनी करण का एक लक्स रखा गया है और रिल्वे के 4,000 किलो मिटर के एक शेत्र को विद्ध्यूति करण से आधूनिक बनाने के लिए भी लक्स रखा गया है इंफ्रस्ट्रक्चर के शेत्र में 5,5,97 लाक मतलब 6,00, करोड उप्ये का इन्वेस्टमेंट क करने का निर्धारित किया गया है 9,000 किलो मिटर राश्ट्री राजमार्गों के निर्मान के लिए भी किया गया है 124 एरपोर्ट जो अभी है वो 124 एरपोर्ट से बढ़ा कर 5 गुना बढ़ा कर देश को उडान योदना के माध्यम से आम आदमी को जोडने के लिए उडान य 100 करोड टर्नोर वाली किसान कंपनियों को लगबग लगबग 100% कर में रियायत दी गई है टेक्स्टाइल के लिए 1750 करोड के पैकेज के माध्यम से रोजगारी को बढ़ावा देने के लिए बहुत सारे काम किये गया है SC-ST कल्यान के लिए भी SC-Welfare के लिए 56,000 करोड और ST के लिए 32,508 करोड वेका आबंतन किया गया है मित्रों मैं मानता हूँ कि ये बजेट भारत की विकास के नक्से को सर्वस परसिय और सर्वस अमावेशक बनाएगा हर हिस्से को छुने का प्रयास किया गया है और हर हिस्से को समाविष्ट करने का भी प्रयास किया गया है और प्रधान मंत्री जिन्ने जो लक्स रखा है New India की कल्पना एक सोच एक कंसेप्ट भारत की जनता के सामने रखा है उसको पूरा करने की दिशा में एक बहुत बड़ा कदम इस बज़ेट के माद्यम से उठाया है मैं भारतिय जनता पार्टी की और से भारतिय जनता पार्टी के करोड़ों कारेकरता की और से देश के प्रधान मंत्री स्री नरेंद्र मोदी जी और देश के वित्त मंत्री स्रीवान अरून जेटली जी को रदय से बहुत बहुत बधाई देता हूं इन्हों ने जो लुकावी मुख बजेट दिया है वो आने वाले दिनों में भारत के इंकास के लिए एक मिल का पत्थर बनकर रहेगा इसका सबको विश्वास है धन्यवाद है वित्त मंत्री अलू जेटली ने जो बजट पेश किया है तमाम चीजों को ना सिर्फ गिना रहे थे बलकि ये बता रहे थे कि मोदी सरकार सबका साथ सबका विकास का जो दावा करके सथा में आई थी उसी दिसा में बढ़ रही है और साथ तोर पर उनका कहना है कि इस देश का बहुत बड़ा तपका जो कहीं न कहीं अंदेखी का सिकार था मोदी सरकार में उसकी सुद ली गई है और उस पूरे बजट को जो है उसका बजट का लाब उस तक पहुंचाने की कोशिश की गई है मिसरा जी एके मिसरा जी हमारे साथ है सुना सर आपने कि किस तरह से बित्य मंत्री के बाद बीजट के तमाम बड़े नेता इस बजट का गुनगान कर रहे हैं किस बजट में सभी तपकों का बिशेश ध्यान रखा गया जी मैं आपको बता हूँ political point of view से अगर आप देखेंगे तो opposition हमेशा ही विरोध करेगी और जो BJP वाले हैं वो एक एक चीज को इसको बहुत अच्छा बताएंगे एक rational way में अगर आप इसको analyze करें rather than कि आप BJP या Congress के हैं मैंने आपको बताया है दो तीन चीजे बहुत अच्छी हैं लेकिन पूरे overall हर एक segment को touch कर लेना इस budget में इन्होंने यह नहीं किया है उसका एक live example है sell lead class के लोगों के लिए आपने क्या किया कितना बड़ा वो class है और tax pair है आपने budget में बित्मंत्री जी ने खुट डाटा बताया था आपने एक शब्द तक नहीं बोला आधे परसंट की रियायत दे देते तब भी यह होता कि हाँ भाई शबुन के लिए यह चीज हो गई है तो सारी चीजों को touch नहीं किया है पूरा का पूरा इनर्शेल अगर देखेंगे तो मुझे यह लगता है कि रूलर एरिया के विकास के लिए इन्होंने बहुत ज़्यादा फोकस किया है दो-तीन जो बड़ी अच्छी चीजे है रेलवे के इन्होंने जो रेल लाइने है उसकी दोहरी करण के लिए एक बहुत अच्छा इनिशियेटीव है मैं बुलड ट्रेन वगरा आने में तो अ को आगे बढ़ाने के लिए भी गवर्मेंट ने बात की और प्रावधान रखा आज आज आर्टिफिशियल इंटेलिजेंट का बहुत ज़्यादा इसकोप नहीं है प्रिमिटिव नियो नेटल स्टेज पे है लेकिन दस साल के बाद आप यह देखेंगे कि जो कंट्री आर् इंटेलिजेंट इंडस्त्री के मामले में इतना ज्यादा सीरियास है कि उसने पूरी एक टास्क फूर्स बराई हुए है आगे जो भी होगा सर वो artificial robots जैसे हो गाय, artificial intelligence, सारे satellites, सारे work equipment, day-to-day office में जितनी चीज़े होती है, artificial intelligence, next generation, revolution, सार technology और human के उसमें, तो यह है कि इनूने बहुत अच्छी चीज़ पकड़ी है सेव जी क्या मानते हैं कि बीजेपी ने जनता की उमीदे जितनी अपनी ओर बढ़ाई उन उमीदों पर अब बीजेपी खुदी फस्ती नजर आ रही है बिल्कुल आपने ठीक जो है उसका एक्जामपल सामने रखा सबसे पहले अभी अमिछाजी और पीजि गोईल जी बात कर रहे थे पीजिश गोईल जी बिजली की बात कर रहे थे अमिछ जी जो है बिलॉड़्ट की भी बात कर रहे थे तो मैं पिर कुछ सामने जो है गौर्मिंट का आकओराप सामने रखना चाहता हूं जो अन psychology का है 64,000 villages है अभी भी जहां पर बिजली नहीं आ रही है यहां तक कि अगर यूपी के अगर बैट की बात करो तो खुद गोरकपुर में ऐसा village है जहां पर दो महिने से light नहीं है प्लस गौर्णमेंट 18,452 villages में सप्लाइ करने के लिए कितनी power consumption create की गई यह तो बताना भूली गए भाई वादे करने से ऐसे कुछ नहीं होता है जब तक आपकी produce electricity आप produce नहीं करेंगे तो supply कहां से देंगे तो production की तो बात होई नहीं है कहीं से भी जो है कि हम जो है कितनी बिजली जो है produce कर सकते हैं बारहal सुने में वो वादे आते हैं कि हम यह करने जा रहे हैं हम वो करने के लिए जारे हैं जी बलकुल सहेब खान जी आप हमारे साथ जुड़े के मिसरा ची आप हमारे सा जुड़े बहुत धन्यवाद आपका बजट को लेकर अलग-अलग परतिक्रिया हैं ना सिर्फ आम लोगों की आ रहे हैं बलकि अर्थ सास्त्री भी इस पूरे बजट की समिच्छा में जूटे हैं कि इस बजट का कितना लाब जो है आम लोगों को आने वाले दिनों में मिलेगा और जो बित्मंत्री या फिर मोधी सरकार के तमाम मंत्री दावा कर रहे हैं कि सभी तपकों का विसेश ध्यान अखा गया है और सबका साथ सबका विकास की बात जो मोधी सरकार ने कही थी इस बजट के मारफत वो आगे बढ़ रही है बनेवे आप टीवी डिनके साथ नमस्कार झाल